Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, जन्म के बाद बेबी छः महीने तक सिर्फ माँ का दूध ही पीता है, इसीलिए छः महीने के बाद आप उसको कुछ भी नया खिलाने के लिए सही टाइम और सही एज का इंतज़ार करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि अनानास यानी पाइनएप्पल के बारे में, जो कि बहुत टेस्टी भी होता है और काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है, तो इसीलिए इसे बच्चों को भी खिलाना चाहिए। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बेबीज़ को अनानास यानी पाइनएप्पल खिलाना कब शुरू करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, बेबी को छः महीने से पहले कुछ भी खिलाने की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि छः महीने की एज के बाद ही बेबी का डाइजेस्टिव सिस्टम इतना अच्छा हो पाता है कि वो सारी चीज़ें अच्छे से डाइजेस्ट कर पाए। इसीलिए अगर आप बेबी को पाइनएप्पल खिलाने के बारे में सोच रहे हैं तो उसके छः महीने बीत जाने का इंतज़ार करें। छः से सात महीने के बीच में आप बेबी को पाइनएप्पल खिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन बेबी को पाइनएप्पल खिलाने से पहले आपको एक बात ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि ये जो फल है इसमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है, इसीलिए ये खट्टा भी होता है। कुछ बेबीज़ को इस सिट्रिक एसिड से एलर्जी भी हो सकती है या फिर उनका पेट भी ख़राब हो सकता है। इसीलिए बेबी को जब भी पाइनएप्पल देना स्टार्ट करें तो स्टार्टिंग में थोड़ा ही खिलाएं और उसके बाद चेक करें कि कहीं बेबी को इससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। अगर बेबी का सब कुछ आपको ठीक लग रहा है तो आप बेबी की डाइट में पाइनएप्पल को इंक्लूड कर सकते हैं। छोटा सा बेबी जो है पाइनएप्पल को काट कर तो खा नहीं पाता, इसीलिए आप उसे पाइनएप्पल की स्मूदी बनाकर या फिर उसको अच्छे से मैश करके बेबी को खिला सकते हैं। बेबी की एज के अकॉर्डिंग आप पाइनएप्पल की अमाउंट को ज़्यादा भी कर सकते हैं, पर शुरुआत के टाइम पर आप उसे कुछ टाइम तक थोड़े ही अमाउंट में पाइनएप्पल दें। उसके बाद धीरे धीरे बेबी की एज के अकॉर्डिंग और बेबी के जब देखिए डाइजेशन थोड़ा थोड़ा अच्छा होने लग जाता है, उसके हिसाब से आप बेबी को पाइनएप्पल की अमाउंट जो है थोड़ा बढ़ाकर भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं कि बेबी को पाइनएप्पल देने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। देखिए, पाइनएप्पल में ब्रोमलिन नाम का एंजाइम पाया जाता है जो बेबी को डायरिया से बचाने में बहुत मदद करता है। ये एंजाइम पेट के उन कीड़ों को मारने में सक्षम होता है जो कि डायरिया का कारण होते हैं, इसीलिए जो फ्रूट है ये दस्त की परेशानी से बेबी को बचाता है। नेक्स्ट देखिए, छोटे बच्चों में कब्ज़ यानी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी होती है, पर अगर बेबी अनानास खाता है तो उसे कब्ज़ में आराम मिल सकता है, क्योंकि पाइनएप्पल यानी अनानास में फाइबर जो है काफ़ी अच्छे अमाउंट में होता है, जिससे कि बेबी का पेट ठीक रहता है। बच्चों में पेट में कीड़े होना भी बहुत ही आम बात है। इससे राहत पाने के लिए अनानास यानी पाइनएप्पल बहुत ही अच्छा माना जाता है। इस फल में कुछ ऐसे गुण होते हैं जो कि बेबी के पेट के कीड़ों को ख़त्म करने में मदद कर सकते हैं। पाइनएप्पल में जो मैग्नीज होता है वो बेबी की कमज़ोर हड्डियों को मजबूत बनाने में काफ़ी मदद करता है, इसीलिए बेबी के बढ़ते विकास के टाइम पर आप उसे पाइनएप्पल ज़रूर खिलाएं। सबके अलावा हार्ट को हेल्दी रखने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, अच्छे डाइजेशन के लिए और सर्दी ज़ुकाम में भी पाइनएप्पल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
फ्रेंड्स, कभी-कभी कुछ बच्चों को पाइनएप्पल सूट नहीं कर पाता और जिस वजह से उन्हें प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पाइनएप्पल कभी-कभी बेबीज़ में रैशेस, गले में जलन, digestion problem, oral allergy syndrome का कारण बन सकता है। इसीलिए बेबी को पाइनएप्पल बहुत ही सावधानी से खिलाएं और अगर बेबी को किसी भी तरह की कोई आपको दिक्कत लग रही है तो आप उसको पाइनएप्पल उस टाइम के लिए खिलाना बंद कर दीजिए और डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। बेबी को पाइनएप्पल खिलाने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि इसे खाने के बाद बेबी को कोई नुकसान ना हो। बस देखिए, बेबी को हमेशा फ्रेश और अच्छे से पका हुआ पाइनएप्पल ही खिलाएं। कच्चा पाइनएप्पल खाने से बेबी के गले में जलन या फिर खराश भी हो सकती है। फ्रेंड्स, अनानास को छीलते टाइम आप थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि इसमें कांटेदार रेशे भी होते हैं, तो उन्हें ठीक से निकाल दें ताकि बेबी को किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। अगर बेबी ये फ्रूट नहीं खाना चाहता है तो आप उसके साथ ज़बरदस्ती बिल्कुल भी मत कीजिए। बेबी को हमेशा मीठा अनानास ही खिलाएं, उसे खट्टा फल मत खिलाइए या फिर आपको लग रहा है कि अनानास जो है खट्टा है तो मत दीजिए। और इसीलिए आप एक बार पहले खुद टेस्ट करके देखें कि पाइनएप्पल कैसा है। बेबी को अनानास का टुकड़ा देने के बजाय आप उसको उसका जूस, स्मूदी या प्यूरी बनाकर दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you.